Welcome back everyone, welcome to civil services study practice set number ये 145 है टेस्ट सीरीज UPPSC PCS के लिए चल रही है और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस के प्रश्नों पर। इस टेस्ट सीरीज की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 145 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट। तो क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पर, टिहरी बाँध जो है वो निम्नलिखित में से किस नदी पर बनाया गया है? अलकनंदा नदी, भागीरथी नदी, मंदाकिनी नदी या पिंडर नदी? इसका उत्तर ऑप्शन नंबर ए, भागीरथी नदी। देखिए जो टिहरी बाँध या डैम है वो उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल जिले में भागीरथी नदी पर बनाया गया है और यह 260.5 मीटर की ऊंचाई पर भारत का सबसे ऊँचा बाँध है। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित में से किस वर्ष भारत में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का गठन किया गया? केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का गठन किया गया 1974 में। सी है इसका आंसर। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड एक वैधानिक संगठन है जिसका गठन हुआ वर्ष 1974 में। वोटर टर्न आउट ऐप किस वर्ष लॉन्च किया गया? वोटर टर्न आउट ऐप को लॉन्च किया गया था वर्ष 2019 में। डी है इसका आंसर। देखिए, भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा 18 अप्रैल 2019 को voter turn out application launch किया गया था। इसका उद्देश्य चुनावों में नागरिकों की भागीदारी बढ़ाना और मतदान के दिन मतदाताओं की उपस्थिति के बारे में तुरंत जानकारी प्रदान करना था। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। Western dedicated freight corridor W D F C को वित्त पोषित किया जा रहा है किसके द्वारा? शंघाई सहयोग संगठन के द्वारा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा, विश्व बैंक के द्वारा या जापान अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एजेंसी के द्वारा? वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर को वित्त पोषित किया जा रहा है जापान अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एजेंसी के द्वारा। बी है इसका आंसर। देखिए, 1500 किलोमीटर लंबा western dedicated freight corridor Uttar Pradesh के दादरी से मुंबई के जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट तक विस्तृत है, जो सभी प्रमुख बंदरगाहों से होकर गुजरता है। इसे जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी द्वारा वित्त पोषित किया जा रहा है। तो बी है इसका आंसर। अब क्वेश्चन नंबर फाइव है, ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के बारे में। वेस्टर्न हो गया, ईस्टर्न है ये। यह पंजाब के साहनेवाल यानी लुधियाना से होकर पश्चिम बंगाल के दनकुनी में समाप्त होता है और विश्व bank eastern dedicated freight corridor के अधिकांश हिस्से को वित्त पोषित कर रहा है। वेस्टर्न को जापान और ईस्टर्न को वर्ल्ड बैंक। तो ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। सी है इसका आंसर। देखिए, यह डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर पंजाब के साहनेवाल यानी लुधियाना से शुरू होकर पश्चिम बंगाल के दनकुनी में समाप्त होता है। तो पहला वाला सही हो गया। ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के मार्ग में कोयला खदानें, थर्मल पावर प्लांट, औद्योगिक शहर मौजूद हैं और इसके मार्ग में पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल आदि राज्य आते हैं। इस परियोजना का जो अधिकांश हिस्सा है वो विश्व बैंक द्वारा वित्त पोषित है। तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। कश्मीर के झीलों के जमाव को करेवाज कहा जाता है, इसके लिए जाना जाता है ये। करेवाज किसके लिए है? सीढ़ीनुमा कृषि, सेब के बाग, झूम कृषि, केसर की खेती। इसका आंसर है केसर की खेती, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। कश्मीर हिमालय की घाटियों में करेवा निक्षेपण की विशेषताएँ पाई जाती हैं, जो गाद, मृत और सॉरी गाद, मृदा और रेत से बनी है। करेवा को केसर की खेती हेतु जाना जाता है। यहाँ सेब, आड़ू, बादाम और अखरोट जैसे फल और सूखे मेवों के बाग हैं। ठीक है, कश्मीर के करेवा केसर के निक्षेप कई बार एग्जाम में प्रश्न बना। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तेईस मार्च को। ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। देखिए, विश्व मौसम विज्ञान दिवस की स्थापना के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष तेईस मार्च को विश्व स्तर पर विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है, जिसकी स्थापना वर्ष 1950 में हुई थी। यह दिन समाज की सुरक्षा और भलाई में राष्ट्रीय मौसम विज्ञान और हाइड्रोलॉजिकल सर्विसेज की आवश्यकता भूमिका पर प्रकाश डालता है। नाथुला दर्रा से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहाँ पर। पहला स्टेटमेंट है, नाथुला जो है विश्व की सबसे ऊँची मोटर वाहन सड़कों में से एक है, जो भारत तिब्बत सीमा पर समुद्र तल से 14,450 फीट की ऊंचाई पर स्थित हिमालय की चोटियों में स्थित एक पहाड़ी दर्रा है और भारत और चीन के बीच एक खुली व्यापारिक सीमा चौकी है ये। चीन यानी तिब्बत। बिल्कुल ये करेक्ट है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सी है इसका आंसर। तो नाथुला दर्रा विश्व की सबसे ऊँची मोटर वाहन सड़कों में से एक है, जो भारत तिब्बत सीमा पर समुद्र तल से 14,450 फीट की ऊंचाई पर स्थित हिमालय की चोटियों में स्थित एक पहाड़ी दर्रा है। नाथुला का अर्थ होता है सुनने वाले कान और ला का अर्थ होता है पास, नाथुला। और यह भारत और तिब्बत यानी चीन के बीच एक खुली व्यापारिक सीमा चौकी है। तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहाँ सही हो जाते हैं, सी है इसका आंसर। अब क्वेश्चन नंबर नाइन है, चगास रोग के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? यह एक संचारी परजीवी रोग है। यह प्रोटोजोआ वर्ग के ट्रिप्नोसोमा क्रूजी के कारण होता है। यह संक्रमित मनुष्यों या जानवरों के आकस्मिक संपर्क से नहीं फैलता। अगर कोई चगास रोग से संक्रमित है व्यक्ति, कोई जानवर, तो उसके संपर्क से नहीं फैलता क्या ये? बिल्कुल, पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, सारे के सारे सही हैं। डी है इसका आंसर। देखिए, प्रतिवर्ष 14 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ द्वारा विश्व चगास रोग दिवस मनाया जाता है, ताकि लाखों लोगों को प्रभावित करने वाली इस अल्पज्ञात बीमारी के बारे में जागरूकता बढ़ाई जा सके, खासकर लैटिन अमेरिका में। चगास रोग, जिसे साइलेंट एवं साइलेंस्ड के रूप में भी जाना जाता है, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार एक संचारी परजीवी रोग है जिससे विश्व भर में सालाना छः से सात मिलियन लोग संक्रमित होते हैं और लगभग बारह हज़ार लोगों की मृत्यु हो जाती है। इस बीमारी का नाम चिकित्सक कार्लोस चगास के नाम पर रखा गया था, जिन्होंने पहली बार 1909 में ब्राज़ील में, यानी साउथ अमेरिका में एक देश है ब्राज़ील, उसमें एक बच्चे में इसका पता लगाया था चगास रोग का। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। केसरिया स्तूप के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। विश्व का सबसे बड़ा स्तूप है केसरिया स्तूप, उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में स्थित है केसरिया स्तूप। केसरिया स्तूप विश्व का सबसे बड़ा स्तूप है, लेकिन यह बिहार में स्थित है। तो क्या पूछा, सही केवल एक ही है यहाँ पर, दूसरा वाला गलत है। केसरिया विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है और यह बिहार के पूर्वी चंपारण जिले के केसरिया में स्थित है, न कि उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में। वन अधिकार अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष में अधिनियमित किया गया था? वन अधिकार अधिनियम, वन अधिकार अधिनियम है वर्ष 2006 का, डी है इसका आंसर। वन अधिकार अधिनियम वर्ष 2006 में अधिनियमित किया गया था। यह वन में रहने वाले आदिवासी समुदायों और अन्य पारंपरिक वन निवासियों के वन संसाधनों के अधिकार को मान्यता देता है, जिन पर यह समुदाय आजीविका, निवास तथा अन्य सामाजिक सांस्कृतिक आवश्यकताओं सहित विभिन्न आवश्यकताओं के लिए निर्भर हैं, निर्भर थे। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। राष्ट्रीय शैक्षणिक शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद की स्थापना किस वर्ष की गई? इस तरह के प्रश्न पीसीएस में भी और आरओ में भी सीधे सीधे पूछ लेते हैं। सन बता दो। उन्नीस सौ इकसठ राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुई। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद एक स्वायत्त संगठन है जिसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम के तहत की गई थी। यह स्कूली शिक्षा से संबंधित मामलों पर केंद्र और राज्य सरकारों को सलाह देने वाली शीर्ष संस्था है। एक राष्ट्र एक चुनाव का विचार भारत में कब अस्तित्व में है? कब से अस्तित्व में है? एक राष्ट्र एक चुनाव का विचार भारत में कब से अस्तित्व में है? वर्ष उन्नीस सौ तिरासी से। ए है इसका आंसर। देखिए, यह एक अवधारणा, यह अवधारणा एक ऐसे परिदृश्य की कल्पना करती है जहां प्रत्येक पाँच वर्ष पर सभी राज्यों के चुनाव लोकसभा के आम चुनावों के साथ साथ संपन्न होंगे। यह विचार वर्ष उन्नीस सौ तिरासी से ही अस्तित्व में है, जब निर्वाचन आयोग ने पहली बार इसे पेश किया था। ठीक है, क्या है? प्रत्येक पाँच वर्ष पर सभी राज्यों के चुनाव लोकसभा के आम चुनावों के साथ साथ संपन्न होंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस वर्ष में धन शोधन या मनी लॉन्ड्रिंग निवारण अधिनियम पारित किया गया था या अधिनियमित किया गया था? कब का है ये? धन शोधन निवारण अधिनियम उन्नीस सन दो हज़ार दो का।
धन शोधन निवारण अधिनियम या मनी लॉन्ड्रिंग निवारण अधिनियम वर्ष 2002 में लागू हुआ था। इसे धन शोधन या मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने और मनी लॉन्ड्रिंग से प्राप्त संपत्ति को जब्त करने का प्रावधान करने के लिए अधिनियमित किया गया था। पंद्रह प्रश्न है, भारत में वामपंथी उग्रवाद आंदोलन की उत्पत्ति किस वर्ष हुई थी? भारत में वामपंथी उग्रवाद आंदोलन की उत्पत्ति किस वर्ष हुई थी? 1967, ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। देखिए, भारत में वामपंथी उग्रवाद आंदोलन की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में पश्चिम बंगाल के नक्सलबाड़ी में हुए विद्रोह से हुई। यह उन राजनीतिक विचारधाराओं और समूहों को संदर्भित करता है जो क्रांतिकारी तरीकों के माध्यम से महत्वपूर्ण सामाजिक और राजनीतिक परिवर्तन का समर्थन करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम यानी मनरेगा किस वर्ष शुरू किया गया था? 2005, 2008, 2010, 2012। मनरेगा 2005 का ए है इसका आंसर। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम वर्ष 2005 में ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया। मनरेगा का प्राथमिक उद्देश्य है सार्वजनिक कार्य से संबंधित अकुशल शारीरिक कार्य करने के इच्छुक किसी भी ग्रामीण परिवार के वयस्क सदस्यों को प्रत्येक वित्त वर्ष में कितने दिन के रोजगार की गारंटी है? सौ दिनों के रोजगार की गारंटी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आइए। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम के लिए नोडल मंत्रालय है? कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, वित्त मंत्रालय, आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय। राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम के लिए नोडल मंत्रालय है वित्त मंत्रालय, फाइनेंस मिनिस्ट्री, ए है इसका आंसर। देखिए, राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम भारत सरकार की पूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी है और इसकी प्रारंभिक अधिकृत शेयर पूंजी पाँच हज़ार करोड़ रुपए और चुकता शेयर पूंजी डेढ़ सौ करोड़ है। वित्त मंत्रालय के तहत सार्वजनिक उद्यम विभाग इसके प्रशासन के लिए नोडल मंत्रालय है, तो ए है आंसर इसका, वित्त मंत्रालय अगर है जिसमें ऑप्शन में। इस तरह के निकाय की स्थापना का एक उद्देश्य केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों और सरकारी एजेंसियों की अधिशेष भूमि और भवन संपत्ति का मुद्रीकरण करना है। इससे सरकार अन्य उच्च प्राथमिकता वाले कार्यों हेतु धन उत्पन्न करने के लिए अप्रयुक्त संपत्तियों का उपयोग करने में सक्षम होगी। क्वेश्चन नंबर एटीन पर ये जैसे जैसे हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो तापमान बढ़ता जाता है, घटता जाता है, स्थिर रहता है, पहले बढ़ता है, फिर घटता है। यह ऐसा, यह अपनी सुंदर सी पृथ्वी बीच से एक रेखा खींच दो, जीरो डिग्री ऊपर का हो गया उत्तरी गोलार्ध, नीचे का हो गया दक्षिणी गोलार्ध। यहाँ एक और रेखा है, कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश जिसको बोलते हैं, यहाँ नीचे की तरफ एक साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश मकर रेखा है। ये मकर रेखा जिन देशों से होकर गुजरती है, ये भूमध्य रेखा जिन देशों से होकर गुजरती है, कर्क रेखा जिन देशों से होकर गुजरती है, वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न याद रखिएगा। उत्तरी ये हो गया नॉर्थ पोल यानी उत्तरी ध्रुव, ये हो गया दक्षिणी ध्रुव। पर्याप्त मात्रा में सनलाइट यहाँ पर है, ठीक है, सूर्य का प्रकाश यहाँ पर है, तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है ये। और ये कर्क रेखा वाला भी उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है। ये पूछ क्या रहा है, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाओगे, अब ये इक्वेटर है, इससे ऊपर की तरफ जाओ ध्रुवों की तरफ, ऊपर उत्तरी गोलार्ध में चले जाओ या नीचे की तरफ चले जाओ, तापमान घटता जाता है, ठीक है। ध्रुवों से भूमध्य की रेखा की तरफ आओगे तो तापमान बढ़ता जाता है। देखिए पृथ्वी पर औसत तापमान ऋतु के अनुसार बदलता रहता है। भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर या मैदानी क्षेत्रों से आप पर्वतीय क्षेत्रों की तरफ या पहाड़ों की तरफ जाओगे तो तापमान उत्तरोत्तर घटता जाएगा। इसका उल्टा कर दोगे तो उल्टा आंसर हो जाएगा, बढ़ता जाएगा। भारत का सबसे बड़ा आर्द्रभूमि क्षेत्र डैश में है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, पश्चिम बंगाल, केरल, तमिलनाडु। नो को नहीं, निकोबार है। लेकिन इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन नंबर सी। देखिए भारत का सबसे बड़ा वेटलैंड क्षेत्र है सुंदरवन वेटलैंड। इसे रिलेट करता है आर्द्रभूमि पर रामसर अभिसमय, जो इसके लिए है। यह आर्द्रभूमि के संरक्षण और सतत उपयोग के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है और इसे आर्द्रभूमि पर अभिसमय के रूप में भी जाना जाता है। इसका नाम ईरान के रामसर शहर के नाम पर रखा गया। ठीक है, आर्द्रभूमि पर रामसर अभिसमय। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आज अंतिम प्रश्न है, भारत का दक्षिणी भाग डैश क्षेत्र के अंतर्गत आता है, वर्षा, समशीतोष्ण, ध्रुवीय, उष्णकटिबंधीय। देखिए भारत के बीचों बीच से एक रेखा गुजरती है, ठीक है, भारत के बीचों बीच से एक रेखा गुजर रही है, वह है कर्क रेखा। भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। अब इस कर्क रेखा के जो दक्षिण वाला क्षेत्र है वो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है, ये है इसका आंसर। भारत का दक्षिणी भाग उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। कर्क रेखा भारत को दो भागों में विभाजित करती है, उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत। दक्षिणी जो भाग है वो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। उष्णकटिबंधीय पृथ्वी के सतह का, पृथ्वी के सतह क्षेत्र का उनतालीस दशमलव आठ हिस्सा बनाते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, और इसमें पृथ्वी का छत्तीस प्रतिशत भूभाग शामिल है। ऑप्शंस में थे ध्रुवीय क्षेत्र भी थे, ठीक है। जो ध्रुवीय क्षेत्र है और जो उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र है उनके बीच पड़ने वाले हल्के तापमान वाले स्थानों को क्या बोलते हैं? समशीतोष्ण क्षेत्र। और ध्रुवीय तो ये हो गया पोलर वाला, ठीक है, जहाँ अधिकतर बर्फ जमी रहती है या अधिकांश बर्फबारी होती है।
उत्तरी गोलार्ध में भी है, दक्षिणी गोलार्ध में भी है। और ध्रुवीय और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों के बीच हो गया समशीतोष्ण। तो ट्वेंटी प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा, एग्जाम्स में प्रश्न बनते हैं, हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। इन सभी टेस्ट की फुल टेस्ट पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। धन्यवाद।